दोस्तों YouTube की तरफ से एक नया अपडेट आ गया है और ये अपडेट आपको YouTube एप्लीकेशन के अंदर देखने को मिलेगा। तो चलिए सबसे पहले मैं अपडेट क्या है इसको बता देता हूं, उसके बाद आप मेरे वीडियो में comment करके ज़रूर बताइएगा कि यह अपडेट आपको कैसा लगा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मेरे मोबाइल की स्क्रीन देखने को मिल जा रही है। जैसे दोस्तों आप अपने YouTube एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलता है। सबसे ऊपर में देखिए यहाँ पे YouTube का लोगो देखने को मिल रहा है, फिर राइट साइड में यहाँ पे स्क्रीन कास्ट का ऑप्शन देखने को मिला है, यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिला है, फिर यहाँ पे देखिए एक सर्च का ऑप्शन देखने को मिला है, यानी कोई भी चीज़ आपको सर्च करनी होती है तो इस पर क्लिक करके सर्च कर सकते हैं। उसके बाद सबसे लास्ट में कॉर्नर में आपको यहाँ पे आपके अपने चैनल का लोगो यानी आपकी प्रोफाइल यहाँ पे देखने को मिल जा रही है। इसके अलावा दोस्तों नीचे में जैसे आएंगे तो यहाँ पे होम का, शॉर्ट्स का, वीडियो अपलोड अपलोड का प्लस का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है और सबसे नीचे कॉर्नर में लाइब्रेरी का आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है। इस तरीके का ऑप्शन अभी तक आपको देखने को मिल रहा है। तो अब नया क्या अपडेट किया गया है चलिए मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अब आप जैसे ही अपने YouTube एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो इस तरीके का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ऊपर में देखिए जहां पे आपको अपने चैनल का लोगो, जो अपने चैनल का जो प्रोफाइल था वो वहां से रिमूव कर दिया गया है, उसको अब आपको यहां पे नीचे में सबसे कॉर्नर में ऐड कर दिया गया है यू बोल करके। जहां पे लाइब्रेरी का ऑप्शन हुआ करता था वहीं पे आपको अपने चैनल का लोगो यानी प्रोफाइल देखने को मिल जाएगा। आप जो दोस्तों जब ऐसे इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे ऊपर में यहाँ पे देखिए लिखा है स्विच अकाउंट, इस पर क्लिक करने के बाद आप अपने किसी दूसरे ईमेल आईडी को स्विच वगैरह कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे गूगल अकाउंट, दूसरे गूगल अकाउंट को अपना कैसे मैनेज करना है, ईमेल आईडी वगैरह का जो भी सेटिंग करना वो भी कर सकते हैं। यहाँ पे तीसरे नंबर पर है टर्न ऑन इनकॉग्निटो मोड, यहीं से आप ऑन कर सकते हैं। इसके अलावा मान लीजिए आप अपने यूट्यूब चैनल पे होम पेज पे जाना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा पता है, सिंपली इस चैनल के लोगो पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे इस तरीके के से इंटरफेस आ जाएगा और आप सीधे अपने यूट्यूब चैनल के होम पेज पे आ जाएंगे। इसके बाद दोस्तों देखिए मैं यहाँ पे यू पे फिर से क्लिक कर देता हूँ। अब ऊपर में देखिए सेटिंग्स का एक नया ऑप्शन आपको देखने को मिल गया है। सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। सारी सेटिंग्स वही है, बस ये कि थोड़ा बहुत इंटरफेस चेंज कर दिया गया है। ऊपर में जो आपके चैनल का जो लोगो हुआ करता था, जो प्रोफाइल डीपी हुआ करती थी, उसको वहां से रिमूव करके नीचे ऐड कर दिया गया है। वहां पे लिखा है यू। तो इस तरीके का अब आपको अपडेट देखने को मिलेगा और मुझे तो ये मिल गया है, बहुत सारे चैनल पे नहीं भी मिला होगा। तो आप मेरे वीडियो में comment करके जरूर बताइए कि ये अपडेट आपको कैसा लगा है और ये अपडेट आपको मिला है या नहीं। मुझे तो अच्छा लगा है, आप जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.